Good morning friends, Radhe Radhe. स्वागत है आपका हमारे you study YouTube channel mission with Aakash में। आज हम लेके आए हैं हिंदी की एक VILOMSHABD को लेकर सेशन, और ये सेशन हमारा उम्मीद है बहुत ही अच्छा जाएगा और इसमें आपको बहुत अच्छे अच्छे इंपॉर्टेंट VILOMSHABD और प्रीवियस ईयर में आए हुए। उसके पहले, सफलता एक दिन में नहीं मिलती, लेकिन अगर ठान लो तो एक दिन जरूर मिलती है। इसलिए मेहनत करते रहिए और कंटिन्यू डेली प्रैक्टिस करते रहिए, सफलता एक दिन जरूर मिलेगी। और ये सारे VILOMSHABD बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, इसमें सारे अच्छे VILOMSHABD लिए गए हैं। भले ये आपको थोड़ा कठिन लगेंगे, लेकिन विश्वास मानिए एग्जाम में VILOMSHABD आपके यहीं से आएंगे। तो चलिए समय जाया ना करते हुए हम शुरू करते हैं अपने VILOMSHABD की प्रैक्टिस। पहला है हमारा कनिष्ठ। कनिष्ठ का VILOMSHABD होता है वरिष्ठ। बहुत ही इंपॉर्टेंट VILOMSHABD है ये, कई बार एग्जाम में आया हुआ है। इसे आप नोट डाउन करके एक जगह आप स्क्रीनशॉट ले लेंगे या नोट्स कर लेंगे इसे, तो आपको इसे याद करने में, रिवीजन करने में आसानी होगा। अगला है करतल। करतल का होता है पदतल। करतल यानी करतल यानी हाथ का जो तल होता है, पदतल यानी पैर का तल, करतल पदतल। अगला होता है कटुक्ति, और कटुक्ति का VILOMSHABD होता है सूक्ति। सूक्ति आपने पढ़ा भी होगा, सूक्तियां हमारी यूज की जाती हैं, कई छोटी छोटी हिंदी टर्म में यूज होता है, उसका VILOMSHABD होता है हमारा कटुक्ति। अगला होता है कपाल। कपाल का VILOMSHABD होता है पद। कपाल अर्थात सर और पद अर्थात पैर, तो कपाल का उल्टा हमारा पद होगा। अगला है हमारा करुण। करुण का हमारा क्या होता है? निष्ठुर होता है VILOMSHABD. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कई बार आया हुआ है, 2016 में ये UPPCL के एग्जाम में आया हुआ एग्जाम्पल है। अगला है हमारा कृश। कृश का होता है स्थूल। स्थूल यानी जटिल, एक जगह स्थिर टाइप, और उसका अपोजिट होता है कृश, तो कृश का होगा स्थूल। अगला है हमारा गंभीर, और इसका VILOMSHABD होगा सहज। गंभीर अर्थात आप गंभीर हैं, किसी भी चीज को लेके सीरियस है, आप टेंशन में हैं, मतलब गंभीर की मुद्रा में। और सहज अर्थात आप सहज हैं, एकदम स्थिर है, सहज फील कर रहे हैं, तो गंभीर का होगा हमारा सहज। अगला होगा गंधहारक, और उसका होगा गंधदायक। गंधहारक यानी गंध को हरने वाला, अर्थात महकदार जो गंध को हर ले। और अगला एग्जाम्पल है हमारा घनिष्ठ या अतरंग, और उसका हमारा VILOMSHABD होगा बहिरंग। बहिरंग यानी बहिरंग बाहर का रंग, उसका हमारा VILOMSHABD होगा अतरंग। अगला है हमारा घनेरा। घनेरा का यानी नगण्य। नगण्य अर्थात मतलब कुछ भी नहीं, मतलब ना के बराबर, और घनेरा मतलब बहुत ज्यादा, कहते हैं घना कोहरा है अर्थात ज्यादा मात्रा में है, तो घनेरा का VILOMSHABD होगा नगण्य। अगला लोभी। लोभी का VILOMSHABD होगा हमारा संतोषी। लोभी अर्थात लालची व संतोषी नहीं है, उसे और चाहिए, जिसके अंदर लोभ भरा है लेकिन उसका संतोषी जो संतोष कर लिया। अगला है शोषण, और शोषण का VILOMSHABD होगा पोषण। शोषण यानी आप किसी को शोषित कर रहे हैं, उससे ले रहे हैं, और पोषण मतलब आप उसे पोषित कर रहे हैं अर्थात दे रहे हैं। आप इसका अर्थ भी समझते चलेंगे, जहां मुझे लगेगा VILOMSHABD में अर्थ आपको बताने लायक है, क्योंकि VILOMSHABD मुहावरे लोकोक्तियां रटने की चीज नहीं है। बच्चे गलती क्या करते हैं, रटते हैं शोषण पोषण शोषण पोषण शोषण पोषण, दस बार बोलते हैं, बीस बार बोलते हैं, लेकिन आप एग्जाम में क्या करते हैं, उसे भूल जाते हैं। तो आप अगर अर्थ को समझते हुए VILOMSHABD या मुहावरे लोकोक्तियां करेंगे तो आपका कभी एग्जाम में भूलेगा नहीं। संपद, संपद का क्या होता है, विपद। अब विपद देखिए, पद का आप इसे जैसे सा है उसके साथ है, देखिए सम विषम, जैसे आप सम और विषम होता है, आप देखिए इसी तरह संपद विपद है। आप इसे सम और विषम को लेकर अगर संपद विपद याद करेंगे तो कभी नहीं भूलेगा। स्वकीय यानी खुद के द्वारा किया गया, पर किया यानी पर किया यानी पराए दूसरे के द्वारा किया गया, स्वकीय का होगा पर किया। वृष्टि अनावृष्टि, most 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 important example, कई बार आया है प्रीवियस ईयर में, तीन से चार बार। एसएससी के एग्जाम ले लीजिए, यूपी ट्रिपल एससी का भी एग्जाम में ये आया है, UPPCL के एग्जाम में भी बहुत ही मोस्ट फेवरेबल और फेवरेट है ये एग्जामिनर्स का, कई बार पूछता है। अगला VILOMSHABD देखते हैं हम, विवाद। विवाद का होता है निर्णय। भाई किसी चीज में हम जमीन में देखते हैं, कहते हैं भाई जमीनी विवाद है, उनका विवाद है यानी वहां पर क्या है, कटाक्ष है, और निर्णय यानी निर्णय हो गया भाई उस चीज का सॉल्यूशन निकला है, तो विवाद का VILOMSHABD होगा निर्णय। शूद्र और महान, जो महान है और दूसरे को हम कहते हैं अरे यह तो शूद्र है, अर्थात यह जो है सही इंसान नहीं है, महान नहीं है, गंदा है। इसे शूद्र को हम कभी भी जाति से रिलेटेड नहीं करेंगे कि शूद्र अर्थात शूद्र जाति से रिलेटेड है, ऐसी धारणा नहीं है यहाँ पर। शूद्र का मतलब यहाँ पर गलत इंसान से है, अर्थात जो महान नहीं है उससे लेना है। अगला एग्जाम्पल देखते हैं हम, वाद। वाद का प्रतिवाद। वाद प्रतिवाद हम कई बार देखते हैं, वाद विवाद प्रतियोगिता भी होती है, ये उसी से निकला है वाद प्रतिवाद। अगला विवेक अविवेक, बहुत ही आसान देखिए एग्जाम्पल है। विवेक यानी जो विवेकशील है, जिसके विवेक है, समझ है। अविवेक यानी जिसके विवेक नहीं है। चलिए अगला देखते हैं VILOMSHABD विमुख और सन्मुख। विमुख अर्थात विमुख यानी विमुख, विलोम आप देखते हैं जैसे विमुख यानी उससे अलग है, मुंह दूसरी तरफ है, और सन्मुख मतलब उसकी तरफ मुंह है, तो विमुख का क्या होगा, सम्मुख होगा। अगला एग्जाम्पल देखते हैं वैतनिक और अवैतनिक। अब इसे आप देखिए, जैसे आप दे सकते हैं वैचारण, वैचारणिक और अवैचारणिक, तो उसी तरह वैतनिक का अवैतनिक होगा। बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है। अगला एग्जाम्पल देखते हैं व्यष्टि और समष्टि। अब इसे आप तीन बार स्टार बना के लिख लेंगे क्योंकि बच्चे यहीं कंफ्यूज होते हैं और एग्जामिनर यहीं आपको कंफ्यूज करता है। अब बच्चा कंफ्यूज कहाँ होता है, बच्चा वृष्टि अनावृष्टि याद करके रखता है और गलती से इसी व्यष्टि को वो वृष्टि पढ़ लेता है। लेकिन आप ध्यान देंगे व्यष्टि और वृष्टि, वृष्टि में वा के नीचे देखिए वृष्टि होता है और ये व्यष्टि है ना कि वृष्टि है। तो ध्यान से देखेंगे आप, व्यष्टि का समष्टि होगा, लेकिन अगर वृष्टि आएगा तो वहां पर अनावृष्टि होगा।
विदुषी अर्थात अज्ञानी, विदुषी का VILOMSHABD होगा अज्ञानी। अब देखिए श्री गणेश इति श्री, श्री गणेश का हमारा क्या होगा? VILOMSHABD इति श्री होगा। अगला देखिए शूकर, शूकर का क्या होगा? दुष्कर होगा। कर यानी दुष्कर जो गंदा है, शूकर यानी जो अच्छा है। अगला देखते हैं सुधा और गरल। सुधा यानी जो निर्मल है, सुधा है, पवित्र है, और गरल यानी जो अपवित्र है, सुधा नहीं है। सृष्टि संहार, सृष्टि से यहाँ पर देखिए अर्थात सृष्टि यानी जो सृष्टि बनाया है, अर्थात हरने वाला जिसका किसी का निर्माण हो रहा है, और संहार यानी हम किसी चीज को नष्ट कर रहे हैं, बना नहीं रहे हैं, तो यहाँ पर यही अर्थात संहार यानी नष्ट करना, सृष्टि यानी बनाने वाला। और इसी तरह अगला एग्जाम्पल देखते हैं अनुग्रह और विग्रह। अनुग्रह विग्रह यानी अनुग्रह यानी ग्रह का अनुग्रह, उसका पालन करने वाला ग्रह का अनुग्रह है, और विग्रह यानी ग्रह से वितर इतर है, विग्रह है, वो उसे तोड़ रहा है। समास विग्रह भी जैसे हम बोलते हैं तो तोड़ने वाला अनुग्रह, जोड़ने वाला विग्रह, तोड़ने वाला। इसी तरह देखते हैं स्वधर्म विधर्म। स्वधर्म अर्थात हमारा धर्म, खुद का धर्म, विधर्म अर्थात दूसरे का धर्म, अधर्म। अगला देखते हैं सबाध निर्बाध, मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल, बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल, एग्जाम में कई बार आया हुआ है सबाध निर्बाध, बहुत ही अच्छा। अगला एग्जाम्पल देखते हैं संग्रह और त्याग। त्याग अर्थात मतलब किसी चीज का त्याग करना, अपने पास से दूर करना, उसका हमने त्याग कर दिया। और संग्रह करना मतलब एकत्रित करना, हमने उसको क्या किया, एकत्र किया। तो संग्रह का हमारा VILOMSHABD क्या होगा, त्याग होगा। सात्विक तामसिक, सात्विक अर्थात जो सात्विक है साधु लोगों के लिए प्रयोग होता है, प्रभु इच्छा में लीन होने वाला, गलत काम ना करने वाला। तामसिक मतलब मतलब जो अज्ञानी है, अधर्मी है, उसके लिए हम तामसिक यूज करते हैं। सेम इसी तरह देखिए अगला एग्जाम्पल है सदाचारी कदाचारी। सदाचारी जो सदाचार से रहने वाला, सदा अच्छे आचार आचरण आचरण का पालन करने वाला। कदाचारी यानी उसके अंदर आचरण नहीं है, गलत आचरण का पालन करने वाला कदाचारी। अगला देखते हैं लास्ट एग्जाम्पल हमारे दो बचे, सन्मार्ग कुमार्ग। सन्मार्ग मतलब अच्छे मार्ग पर चलने वाला, सही मार्ग जो होगा वो सन्मार्ग कहलाएगा। कुमार्ग जैसे कोई छात्र है वो अपराधी बन गया, चोरी कर गया, पढ़ाई लिखाई में नहीं लीन है, उसे हम क्या कहेंगे, वो कुमार्ग पर चल रहा है। तो सन्मार्ग मतलब अच्छा मार्ग, कुमार्ग मतलब गलत मार्ग। स्वच्छ और मलिन, लास्ट एग्जाम्पल बहुत अच्छा एग्जाम्पल है। स्वच्छ का कई बच्चे एग्जाम में अस्वच्छ करके आते हैं और एग्जाम्पल में एग्जामिनर कंफ्यूज करने के लिए आपको ऑप्शन में अस्वच्छ जरूर देगा और आप जहां अस्वच्छ मारेंगे वहीं आपका एक नंबर गलत हो जाएगा। तो स्वच्छ का आप हमेशा याद रखेंगे मलिन होता है, स्वच्छ मतलब साफ सुथरा, मलिन मतलब गंदा और दूषित। चैनल अगर आपको अच्छा लग रहा है, एक से एक अच्छे वीडियो दिए जा रहे हैं, आपको अच्छे अच्छे कंटेंट प्रोवाइड किए जा रहे हैं, तो चैनल को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा।
ये VILOMSHABD का पहला सेशन है, इसके बाद अभी आपको दो सेशन और दिए जाएंगे। इसमें आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट जितने भी VILOMSHABD हैं वो सब कवर हो जाएंगे और होपफुली एग्जाम में आपके VILOMSHABD यहीं से आएंगे। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा। कोई डाउट हो तो उसे आप कमेंट में पिन करिएगा, उसको आपको रिप्लाई आपके कमेंट में और आपका डाउट और कंफ्यूजन जरूर दिया जाएगा। Thanks for watching, thanks students.